हे दोस्तों नमस्कार, welcome to math Sikho channel. आप सभी के दिमाग में एक ही क्वेश्चन चल रहा है, railway NTPC का एग्जाम कब होगा, railway NTPC admit card कब आएगी, पहले NTPC का एग्जाम होगा या ग्रुप डी का एग्जाम होगा। ये तीन क्वेश्चन हर एक स्टूडेंट्स के दिमाग में फिलहाल चला जा रहा है। आज के इस वीडियो में हम इस तीनों क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे, साथ ही साथ ये जानेंगे कि NTPC का एडमिट कार्ड कब आएगा और ये भी जानेंगे कि NTPC का एग्जाम कब होगा, पहले ग्रुप डी का एग्जाम होगा या पहले NTPC का एग्जाम होगा। बहुत कुछ देखना है इस वीडियो में। इस वीडियो को जितना हो सके उतना ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दें और इस वीडियो को जितना हो सके उतना लाइक जरूर कर दें। टारगेट करते हैं 120 लाइक का। I think, I hope आप लोग वो टारगेट पूरा कर दोगे। जिन लोगों ने हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब जरूर कर लेना। देखिए, सबसे पहले बात करते हैं NTPC admit card की। आजकल हर एक यूट्यूब चैनल पे आपको NTPC admit card का रिलीज डेट रोज़ रोज़ नया नया अपडेट आते जा रहा है। और ये वो लोग हैं जो अगस्त नहीं बल्कि जुलाई से, बल्कि यूँ कहें कि आपने जब फॉर्म फिलअप किया था NTPC का, तब से लेके ये अपडेट डाल रहे हैं कि NTPC का एडमिट कार्ड इस तारीख को आएगा, उस तारीख को आएगा, उस तारीख को आएगा। तो क्या अभी तक एडमिट कार्ड आई? क्या अभी तक ऑफिशियल एग्जाम डेट अनाउंसमेंट हुआ? नहीं हुआ। सिर्फ यूट्यूब चैनल ही नहीं, अगर सिर्फ यूट्यूब की बात करें तो सिर्फ यूट्यूब चैनल ही नहीं बल्कि हमारे इंडिया के बहुत ही रेपुटेटेड न्यूज़पेपर और न्यूज़ चैनल भी NTPC exam date को लेके गलत गलत न्यूज़ छापती रहती है आए दिन। अगर हम बात कर लें, मैंने यहाँ पे देखिए बहुत सारे पेपर का लेकर रखा है, तो सबसे पहले बात करते हैं जागरण जोश की। जागरणजोश.com यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे अगर आप जाइएगा इस साइट पे तो अभी भी ये कह रहे हैं क्या, देखिए यहाँ पे call letter will be issued 10 days, 10 days, 10 दिन के अंदर बोल रहे हैं ये, 10 दिन के अंदर। और इनका अपडेट आया है कब, अगस्त 2 तारीख को। 2 तारीख से, अगस्त 2 तारीख से ये कह रहे हैं कि 10 दिन में रिलीज होने वाली है NTPC का एडमिट कार्ड और डेट। ठीक है, जागरण जोश जो कि आप लोग बहुत ही रेपुटेटेड मानते हैं, स्पेशली फॉर गवर्नमेंट अपॉर्चुनिटीज़। अगर दूसरे न्यूज़ चैनल की बात करें तो NDTV India, आप सभी इससे रूबरू होंगे, शायद ही कोई व्यक्ति होगा जो NDTV India news channel नहीं जानता होगा। वहाँ भी आप देख सकती है RRB NTPC exams क्या लिखा गया है, अगले महीने हो सकती है railway NTPC परीक्षा, जानिए डिटेल। कब अपडेट किया गया, लास्ट अपडेट किया गया वेबसाइट देखिए यहाँ पे 25 अगस्त 2019, मतलब ये 25 अगस्त को बोल रहे हैं कि सितंबर में एग्जाम होगा। अब ये कितना सच है कितना नहीं है ये आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, क्योंकि NDTV India का पिछले सप्ताह का अगर आप पेपर कटिंग देखेंगे तो उसमें भी ये कह रहे थे कि एक सप्ताह के अंदर यानी 7 दिन के अंदर अंदर एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। तो क्या 7 दिन के एग्जाम हुआ? नहीं हुआ। अगर NDTV India की बात अगर हम लोग थोड़ा सीरियस भी लें तो ये देखिए क्या लिखते हैं, आयोजित करने की तैयारी कर रहा है CBT 2 28 अगस्त से 1 सितंबर तक आयोजित की जाएगी। इसका मतलब इनके कहने का तात्पर्य है कि जब तक CBT 2 exam खत्म नहीं होगा रेलवे का, तब तक आपका NTPC या ग्रुप डी का होने का कोई चांसेस नहीं बनता है। तो इनकी ये बात मानी जा सकती है। लेकिन ये कहते हैं कि 10 दिन के अंदर अंदर आपका एग्जाम कंडक्ट करा दिया जाएगा, 7 दिन के अंदर अंदर आपका एग्जाम कंडक्ट करा दिया गया। न जाने कितने लोग मेरे वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करते हैं कि पीयूष गोयल उनके चाचा हैं, उन्होंने अनाउंसमेंट की है कि 7 सितंबर, 10 सितंबर, कुछ लोग कहते हैं 20 सितंबर के अंदर अंदर NTPC का एग्जाम कंडक्ट करा दिया जाएगा। तो आप ऐसे लोगों से बचिए। सबसे पहला बात इस वीडियो का मकसद ये है कि आप क्या चाहते हैं, क्या आपके लिए मैटर करता है कि NTPC का एग्ज़ाम पहले होगा या ग्रुप डी का एग्ज़ाम पहले होगा? इन दोनों में से आप क्या चाहते हैं? जी दोनों आपके लिए ये मैटर नहीं करता है। आपके लिए मैटर करता है कि आपने कितनी पढ़ाई की है अभी तक, आपने कितने टेस्ट सीरीज दिए हैं। पढ़ाई का टाइम चला गया, तैयारी करने का टाइम चला गया है, टेस्ट सीरीज आपने कितने लगाए हैं। अगर आप 100 नंबर का क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं तो आपने कितने सही किए हैं उसमें से ये आपके लिए मैटर करना चाहिए, ना कि ग्रुप डी का एग्जाम पहले है या फिर NTPC का एग्जाम पहले है। इन दोनों चीज़ों में से आपके लिए ये मैटर नहीं करना चाहिए। जो अच्छे स्टूडेंट हैं, जो सीरियस स्टूडेंट हैं, इन सब बातों पर ध्यान देते ही नहीं है। आप हिस्ट्री उठा के देख लीजिए, जो स्टूडेंट बहुत ही ज़्यादा सीरियस रहते हैं, उनको क्वालिफाई करना है, एग्जाम निकालना है इस बार, वो अभी भी बैठ के टेस्ट सीरीज लगा रहे होंगे। कौन सा टेस्ट कितने में कितना वो पा रहे हैं वो आप देखते हैं। एग्जाम बहुत करीब है, एग्जाम जब होना है सो होगा ही। NTPC exam होगा या रेलवे डी ग्रुप डी का एग्जाम होगा, ये मैटर नहीं करना चाहिए आपके लिए, क्योंकि ये दोनों एग्जाम तो होंगे ज़रूर, लेकिन क्या जब होंगे आप तैयार हैं? क्या आपने 100 में से कम से कम 75 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हैं? क्या 100 में से कम से कम 70 क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर पा रहे हैं सही सही? अगर आप 70 अटेम्प्ट नहीं कर पा रहे हैं तो आप NTPC और ग्रुप डी भूल जाइए। और अगर एक न्यूज़पेपर की बात कर लें, वेबसाइट की बात कर लें, तो यहाँ आप देख सकते हैं the Indian express, जाना माना, इसको भी आप जानते ही होंगे। इन्होंने क्या लिखा है, denying media reports claiming that the railway recruitment board RRB will be releasing the admit card for the NTPC test this week. Test this week, इस सप्ताह। और ये लास्ट अपडेट किया गया था 1 सितंबर को। 1 सितंबर को ये बताया गया है कि इस वीक में जो है एग्जाम होगा। चलिए इनकी रिपोर्ट अगर मान भी लेते हैं, अगर हम इनकी रिपोर्ट मान भी लेते हैं तो क्या आप तैयार हैं? क्या आप इन दोनों में से, सपोज करिए NTPC पहले हुई या ग्रुप डी पहले हुई, क्या आप तैयार हैं? क्या आपने तैयारी की है?
100 में से आप कितने अटेम्प्ट कर पाते हैं अगर आप टेस्ट सीरीज देते हैं तो? आपने बहुत पढ़ लिया, मैथ्स, रीजनिंग, जीके, टोटल चीज़ आपने पढ़ लिया, अब पढ़ने का टाइम नहीं है। अब आपको ये जांचना है कि आपने कितनी तैयारी की है। अगर आपके तैयारी में दम है तो इन सब फालतू की बातों पे ध्यान दें, वरना ध्यान ना दें, क्योंकि आपने अभी तक तैयारी अपनी की नहीं है। NTPC होगी तो क्या आप उसके तैयार हैं? 100 में अगर आप 100 का एग्जाम देते हैं तो 60 और 65 अगर आप अटेम्प्ट करते हैं तो भूल जाइए, तो अब आप क्वालिफाई करना भूल जाइए, क्योंकि यहाँ पे आजकल इतना ज़्यादा कंपटीशन आ चुका है कि 100 में अगर आप कम से कम 70 से 75 नंबर स्कोर नहीं करते हैं तो आप कम से कम इस बार की जो NTPC का जो फॉर्म आया है वो करीबन 1 करोड़ लोग भरे हुए हैं, 1 करोड़ लोग भर रहे हैं, 1 करोड़ लोग। और इसकी वैकेंसी कितना है? 30,000 के आसपास है। कितना है? 30,000 से भी कम है। तो आप 1 करोड़ या 30,000 में आप आते हैं क्या? अगर आप 100 नंबर का टेस्ट लगाते हैं, सबसे पहले तो आपको ये जाना कि आपने टेस्ट लगाना स्टार्ट भी किया है कि नहीं किया है, आपने तैयारी की है। अगर आपने तैयारी की है तो 100 में आपको 70 to 75 attempt करने ही होंगे, करेक्ट करेक्ट, तब जाके आपका मेरिट बन सकता है, तब आप उस 30,000 के अंदर आएंगे। 1 करोड़ में से 30,000 के अंदर आपको आना है। सपोज करिए आप हैं कितने नंबर पे, अगर आपने तैयारी नहीं की है तो हम 1 करोड़ में आएंगे। कितने करोड़ में? 1 करोड़ में आएंगे अगर आपने तैयारी नहीं की है। अगर आपने अच्छे से तैयारी की है तो 50 लाख के अंदर आएंगे। अगर आपने और अच्छी तैयारी की है तो 20 लाख के अंदर आएंगे। लेकिन आपको 30,000 से भी कम के रैंक के अंदर आना है, तब जाके आपको एक पोस्ट मिलेगी NTPC की, तब आपकी लाइफ आगे जाके बढ़ेगी। तो क्या आप तैयार हैं? 100% में आप कितना स्कोर कर पाते हैं नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। आज के वीडियो का एक ही मकसद है, क्या आपके लिए क्या महत्व रखता है, परीक्षा की तारीख, एग्जाम डेट, या आप कितने तैयार हैं? आप जरूर सोच के बताइएगा। एग्जाम की डेट आपके लिए मैटर करती है कि कौन सा एग्जाम कब होगा, कट ऑफ कितनी होगी, या आपने कितनी तैयारी की है अभी तक। मान लीजिए इसी महीने में एग्जाम होने वाला है, मान लीजिए 10 तारीख के अंदर एग्जाम होने वाला है, मान लीजिए 15 तारीख के अंदर एग्जाम होने वाला है, तो आप लोग अपने दिल पे हाथ रख के बताइए कि 100 में आप कितने स्कोर कर पाएंगे। और ये सिर्फ बोलने की नहीं, करने की बात है, क्योंकि आपके करियर की बात है। तो ये बेकार की बातें सोचना बंद करें और तैयारी में लगें, टेस्ट सीरीज दें। अब टेस्ट कहाँ से आएगा, टेस्ट सीरीज कहाँ से आएगा? तो मैंने बहुत सारे टेस्ट सीरीज अपलोड किए हुए हैं, अगर आपको वो खरीदना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा, वहाँ से आप जाकर टेस्ट सीरीज खरीद सकते हैं। बहुत सारे ई बुक दिए हुए हैं, अगर आपको पढ़ना है शॉर्ट में नीचे डिस्क्रिप्शन चेक करिए, वहाँ पे भी लिंक दिया हुआ है। तो I hope आप लोग की बात समझ में आई होगी। ये सब सोचना बंद कर देना है, अभी पूरा का पूरा फोकस आपकी तैयारी पे लगाइए। अगर आप काबिल हैं, अगर आप तैयार हैं तो मौके आपको 1000 मिलेंगे, बस आपको तैयार होना है।
Thanks for watching the video. Video पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।